तुषार ग्रोवर 22 वर्ष का सजीला नौजवान पंजाब भटिंडा का रहने वाला था। वह अपने माता पिता का इकलौता लाडला बेटा था। इसके साथ साथ तुषार बहुत होनहार, समझदार और काबिल लड़का भी था। तुषार ने कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में डिप्लोमा कर रखा था और उसे अमेरिका से नौकरी के लिए बुलावा भी आया था। घर वाले चाहते थे कि तुषार पहले शादी कर ले, उसके बाद अमेरिका जाए, इसलिए उन्होंने तुषार के लिए लड़कियाँ देखनी शुरू कर दिए। लेकिन तुषार को कोई लड़की पसंद ही नहीं आ रही थी। घर वाले थक गए थे उसे रिश्ते दिखाते दिखाते। पर तुषार था कि हर लड़की में कोई न कोई मीन मेख निकालता रहता। किसी की आंख, किसी की नाक, किसी की बात, किसी की आवाज को लेकर वह नुक्स निकाला करता। कोई बिचौलिया ऐसा नहीं था जिसने तुषार के लिए रिश्ते नहीं दिखाए होंगे, लेकिन सब थक गए। ऐसे में एक दिन तुषार के मम्मी पापा को एक लड़की बहुत भाग गई। हुआ यूं कि वह दोनों महाशिवरात्रि के अवसर पर शिव मंदिर में दर्शन के लिए गए थे। वहीं पर एक बहुत प्यारी सी लड़की अपनी दादी को लेकर वहां दर्शन को आई थी। तुषार के माता पिता पहली नजर में उस पर मोहित हो गए। फिर उसकी दादी से बातचीत कर उन्होंने उनके जाति गोत्र पता किए, फिर अपने तुषार के बारे में बताए। तो दादी ने उन्हें लड़के के साथ अपने घर आने का निमंत्रण दे दिए। ठीक वक्त पर दादी के लिखवाए पते पर वह तीनों पहुंच गए। लड़की का नाम उपासना बताया। वह दो बहनें और माता पिता के साथ दादी ऐसे पांच लोगों का परिवार था। तुषार को उपासना और उपासना को तुषार पसंद आ गए। फिर बुजुर्गों ने दान दहेज की बात भी तय कर ली। हर तरह से बात पसंद आई और पहले सगाई और 20 दिन बाद धूमधाम से शादी तय हो गई। सगाई में सिर्फ लड़का, लड़की और दोनों तरफ के घर वाले ही बुलाए गए थे। उसके बाद 20 दिन का इंतजार था। फिर शादी के कुछ एक हफ्ते बाद तुषार को अमेरिका के लिए निकलना था। शादी बड़े पैमाने पर धूमधाम से होना तय हुआ था। लेकिन शादी से तीन दिन पहले लड़की वालों का फोन आया कि लड़की की दादी को अचानक हार्ट अटैक आया और उनका निधन हो गया है। इसलिए शादी में सिर्फ परिवार के लोग ही होंगे और कोई धूम धड़ाका नहीं होगा। तुषार के घर वालों को बहुत बुरा लगा। उन्हें शादी के कार्ड जो छपवाए थे वो बर्बाद हो गए।
शादी का हॉल बुकिंग किया था, वह भी नुकसान हुआ। लड़की वालों ने कहा, दादी जी के तेरहवीं के बाद सारा दान दहेज और आपके बर्बाद नुकसान हुए रुपए हम चुका देंगे। इसी बिनाह पर तुषार के घर वालों ने वह बात भी मान ली। और तय दिन बड़ी सादगी में तुषार की शादी उपासना के साथ हो गई। शादी के बाद नई दुल्हन घर आई। तुषार के माता पिता के अरमान अधूरे रह गए थे कि इकलौते बेटे की बड़ी धूमधाम से शादी करेंगे, चलो कोई नहीं पर बहू तो मनपसंद ले आए हैं। यही सोचकर तसल्ली कर ली। तुषार की दुल्हन को सभी रीति रिवाज करने के बाद बेडरूम में सजे हुए सुहाग सेज पर ले जाकर बैठाया गया। शादी से लेकर अब तक किसी ने दुल्हन का चेहरा नहीं देखा था, क्योंकि सजी हुई दुल्हन के साथ घूंघट में ही फेरे हुए थे। तुषार बहुत खुश था कि आखिर उसकी मनपसंद दुल्हन मिल ही गई। सुहागरात से पहले तुषार को उसके दोस्तों ने खूब छेड़ा और पहली रात की बहुत सी ताकीद देकर शुभकामनाएँ दी। तुषार दूल्हे के लिबास में गुलाब का फूल हाथ में लिए बेडरूम के अंदर दाखिल हुआ। दुल्हन घूंघट काढ़े छुई मुई सी पलंग पर बैठी थी। तुषार ने गुलाब का फूल उसे देकर कहा, सुबह से यह घूंघट हमारा दुश्मन बना हुआ है, अब तो हम इसे हटाते। कहते हुए जब तुषार ने दुल्हन का घूंघट उठाया तो उसके होश उड़ गए और मुँह से चीख निकल गई। उसकी चीख सुनकर मम्मी पापा ने कमरे का दरवाज़ा ठोके। जब तुषार ने दरवाज़ा खोला तो गुस्से से चिल्लाया, पापा बहुत बड़ा धोखा हुआ है हमारे साथ। ये उपासना नहीं बल्कि कोई हिजड़ा बैठा है दुल्हन के लिबास में। यह सुन सभी के होश फाख्ता हो गए। सबकी खुशियों को ग्रहण लग गया। तुषार गुस्से में भरा उसी वक्त उस हिजड़े का हाथ पकड़कर अपनी कार में बैठाया और मम्मी पापा के साथ उसे लेकर उपासना के घर पहुँचा। उनके हवाले उस हिजड़े को देकर के बोले, वाह क्या खूब मज़ाक बनाए हमारा, लीजिए संभालिए अपनी अमानत को। उस वक्त उपासना भी वहीं पर थी। उपासना के पापा ने अपनी पगड़ी उतार कर तुषार के कदमों में रख दिए। बोले, बेटे हमारी दो बेटियाँ हैं, यही हम सबको बताए थे, लेकिन बड़ी बेटी नहीं बल्कि एक किन्न हिजड़ा पैदा हुई, जिसे हमने सबसे छुपाकर पाला। हमने कभी अपनी बड़ी बेटी को किसी के सामने नहीं होने दिया, क्योंकि इसे देखते ही सबको पता चल जाता। बेटे अब हमारी इज़्ज़त तुम्हारे हाथ है, तुम इसे वापस अपने साथ ले जाओ। दुनिया की नज़र में पत्नी लेकिन घर में नौकर बनकर रहेगी हमारी बेटी और उपासना के साथ भी तुम्हारी ही शादी करेंगे। लेकिन दो वर्ष बाद, क्योंकि उपासना अभी सोलह वर्ष की है।
जब यह अठारह की होगी तब तुम इस बड़ी को तलाक दे देना, फिर हम बड़ी धूमधाम से तुम दोनों की शादी करवा देंगे, बस तब तक तुम इसे घर में रहने दो। नौकर की तरह घर के किसी कोने में पड़ी रहेगी। अब अगर पुलिस या मीडिया में गए तो हमारे दोनों परिवार की बदनामी होगी। मेहरबानी कर मान जाओ। उपासना के माता पिता के आँसू और गिड़गिड़ाना देखकर तुषार और उसके माता पिता पिघल गए। उन्होंने सोचे कि जो कुछ किया एक बाप ने अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए किया और इस बेकसूर किन्न की क्या गलती। आखिर वह भी तो इंसान ही है। उसके बाद तुषार उस किन्न को अपनी दुल्हन के तौर पर अपने घर ले आया। लेकिन उसे कहा, तुम हमेशा घूंघट में रहोगे। किसी को न तो अपना चेहरा दिखाना और न अपनी आवाज़ सुनाना। उस किन्न ने सब शर्त चुपचाप मान ली। इस तरह तुषार उस किन्न को हमेशा खुद से दूर रखता। वह किन्न रात को भी बाहर कमरे में अकेला सोता। इसी तरह दस दिन बीत गए और तुषार अपने नौकरी के लिए अमेरिका चला गया। और वह किन्न जिसका नाम सनम था, वह अपने सास ससुर की दिन रात सेवा करता। पहले पहले तो सनम से उनको भी बहुत चिढ़ होती, पर धीरे धीरे उसके व्यवहार और स्वभाव की वजह से उन्होंने भी सनम को अपना लिया। सब अड़ोस पड़ोस की औरतें और बुज़ुर्ग सनम की बहुत तारीफ़ करते। देखो, शादी के छह महीने बाद भी तुषार की दुल्हन सबसे घूंघट करती है, कितनी शालीन है। और खाना तो इतना बढ़िया बनाती है कि कोई। इसी तरह दस दिन बीत गए और तुषार अपने नौकरी के लिए अमेरिका चला गया। और वह किन्नर जिसका नाम सनम था, वह अपने सास ससुर की दिन रात सेवा करता। पहले पहले तो सनम से उनको भी बहुत चिढ़ होती, पर धीरे धीरे उसके व्यवहार और स्वभाव की वजह से उन्होंने भी सनम को अपना लिया। सब अड़ोस पड़ोस की औरतें और बुज़ुर्ग सनम की बहुत तारीफ़ करते। देखो, शादी के छह महीने बाद भी तुषार की दुल्हन सबसे घूंघट करती है, कितनी शालीन है। और खाना तो इतना बढ़िया बनाती है कि कोई पाँच स्टार होटल वाले भी फेल हो जाएँ। भाई बहू हो तो तुषार की सनम जैसी सेवा भाव से सनम ने ससुर सास का दिल जीत लिया। हर कोई इस अनदेखी सनम को पसंद करता था, लेकिन तुषार को सनम से नफरत बनी ही रही। तुषार को अमेरिका में गए अब एक वर्ष से ऊपर हो गया था। वो हर महीने घर में फोन कर माता पिता का हाल पूछता रहता। इसी बीच सनम की छोटी बहन उपासना जब बहन से मिलने तुषार के घर आई तो उसने अपने पिता के बारे में असलियत बताई।
उसने बताया कि उनके पिता के पास दान दहेज देने को कुछ है ही नहीं और ऊपर से वह बहुत सारे कर्ज तले दबे हुए हैं। उन्होंने तुषार और सनम की शादी भी झूठ और धोखे से करवाई है। जबकि सच तो यह है कि पिता अब उपासना की भी शादी कहीं और करवाकर लड़के वालों से मोटी रकम हड़पना चाहता है। यह सुन हर कोई हक्का बक्का रह गए। सनम को भी बहुत तकलीफ हुई यह जानकर कि उसका पिता सिर्फ सबकी जिंदगियों से खेल रहा है। उपासना से जब पूछा कि तू क्या चाहती है, तो उसने बताया कि उसे उनके पड़ोसी लड़के आरव से प्यार है और बहुत जल्द वह दोनों घर से भागकर कोर्ट मैरिज करने वाले हैं। उपासना ने बड़ा विस्फोट तब किया जब उससे उसकी उम्र पूछी गई। तो उपासना ने बताया वह 19 वर्ष की है और सनम 21 की। तुषार के मम्मी पापा के सर पर जैसे पहाड़ टूट पड़ा हो। न उन्हें लड़की मिली, न दान दहेज, न कोई सच्चाई मिला तो सिर्फ और सिर्फ धोखा। उन्हें अपने प्यारे बेटे की किस्मत पर बहुत रोना आया। सनम ने उनकी हालत देखी तो हाथ जोड़कर बोली, मेरे पिता की हर गलती के लिए मैं माफी मांगती हूँ। जो गलती मेरे पिता ने आप सबके साथ की मैं उसे सुधारना चाहती हूँ। मैं आपके बेटे की जिंदगी से चली जाऊंगी। वो विदेश से वापस आ जाएं, मैं उनको कानूनी तलाक देकर आज़ाद कर दूंगी। फिर आप लोग जहां चाहे अपने बेटे की फिर से शादी कर देना। मम्मी ने पूछे तुम कहाँ जाओगी तो सनम बोली मेरा क्या है, मुझे तो वैसे भी किसी ने नहीं देखा, हमेशा घूंघट में रहती आई हूँ। तो मैं उपासना की शादी इसके मनपसंद लड़के से करवा कर कहीं दूर चली जाऊंगी और किसी किन्नर की टोली में शामिल हो जाऊंगी। आखिर वही तो ठिकाना है हम जैसे लोगों का। सनम की बातें सुनकर मम्मी पापा और उपासना रो पड़े। दिन पर दिन बीतते गए। सनम ने अपने किए वादे के हिसाब से अपनी छोटी बहन उपासना की शादी उसके प्रेमी से करवा दी और उन्हें आशीर्वाद दिया, सदा खुश रहना। अगले पंद्रह दिन में तुषार भी इंडिया आ रहा था। सनम ने उपासना की मदद से तलाक के पेपर तैयार करवा लिए और तुषार का इंतजार था। तुषार जब वापस आया तो एक अमेरिकन बहुत ही प्यारी खूबसूरत लड़की को साथ लाया था। तुषार ने बताया कि उस लड़की का नाम अमांडा है और वह भी उसकी कंपनी में काम करती है। साथ ही उसने बताया कि वह अमांडा से बहुत प्यार करता है और उसी से शादी करके अमेरिका में सेटल होना चाहता है। तुषार के माता पिता अपनी होने वाली बहू को देखकर बहुत खुश हुए। वह अमांडा को अपना घर और माता पिता से मिलवाने लाया था। तुषार बोला, मैं इसे तलाक देकर आप दोनों को भी अपने साथ अमेरिका ले जाऊंगा।
सनम ने तलाक के पेपर पर हस्ताक्षर कर तुषार को सौंप दिए और मम्मी पापा से इजाज़त लेकर जाने लगी तो मम्मी ने सनम का हाथ पकड़ लिया। फिर मम्मी पापा ने कहा, तुषार, जब यहाँ तू नहीं था तब हमें पता चला कि इसे अच्छी दुनिया की कोई बेटी नहीं होगी। इसलिए हमने यह फैसला किया है कि आज से हम सनम को अपनी बेटी बना लिए हैं। और अमेरिका वापस तुम दोनों जाओगे यहाँ से रीति रिवाज से शादी करके, लेकिन हम दोनों हमारी सनम बेटी के साथ यहीं रहेंगे। तुषार ने लाख समझाया पर मम्मी पापा अपने फैसले पर अड़े रहे। आखिर तुषार की शादी अमांडा से करवाकर उन दोनों को अमेरिका के लिए विदा कर दिया। और मम्मी पापा अपनी प्यारी सनम बेटी के साथ इंडिया भटिंडा पंजाब में ही रह गए। आज भी जमाना उनके प्यार और दिलदारी की मिसाल देता है। तुषार के दो बच्चे भी हुए जो सनम को बुआ जी कहते हैं। आज भी सनम उस घर की रौनक बनी हुई है। सच है, प्यार के बल पर जग जीत सकते हैं, फिर किसी का दिल जीतना कौन सी बड़ी बात है।